अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो टॉपिक है कि जब हम बच्चों के लिए किताब सेलेक्ट करते हैं तो उसके अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हमें देखनी है, और वो हमें देखनी है कि किताब का डिज़ाइन क्या है, किताब के अंदर Contextual एलिमेंट कैसे हैं और किताब का Didactic एट्रीब्यूट कैसा है, क्या वो बच्चों की उम्र से मैच खाता है या नहीं खाता। सो ये कंटेंट मैंने कहाँ से लिया है, उसी आर्टिकल से जिसका रेफरेंस आप देख रहे हैं, और ये आर्टिकल आप फ्री डाउनलोड करके इसे गो थ्रू कर सकते हैं। सबसे पहले हम एक दफ़ा रिवाइज़ करते हैं कि प्रिंसिपल ऑफ अप्रोप्रिएटनेस थे क्या, और फिर हम उनको इन तीनों चीज़ों से मैच करते हैं। तो हम दोबारा अगर देखें कि प्रिंसिपल ऑफ अप्रोप्रिएटनेस क्या थे और पहला प्रिंसिपल क्या था, तो पहला प्रिंसिपल ये था कि जो आपकी किताब है वो बच्चे की नेचर से मैच खानी चाहिए और उसके अंदर जितने भी थीम्स हैं, जितने भी विजुअल्स हैं, जितने भी कैरेक्टर्स हैं, वो बच्चे की नेचर को डिफ़ाइन करने चाहिए, उसके पर्सपेक्टिव के मुताबिक होने चाहिए। वो चीज़ें होनी चाहिए जिसमें बच्चे इंटरेस्टेड हों, ना कि बड़े इंटरेस्टेड हों, और ऐसी चीज़ें होनी चाहिए जो बच्चों की लिंग्विस्टिक और कॉग्निटिव कैपेसिटीज़ और बाउंड्रीज़ के मुताबिक हों, जिसे बच्चे पढ़ भी सकते हों और समझ भी सकते हों और उस पर थिंक ओवर कर सकते हों। हमारे पास अगला जो प्रिंसिपल ऑफ अप्रोप्रिएटनेस का पॉइंट है वो ये आता है कि हम एडल्ट के पर्सपेक्टिव, इंटेलेक्चुअल और एवेलुएशन स्ट्रक्चर को बच्चों की किताबों में नहीं लेके आते। हम एडल्ट के विजन से किताबें नहीं बनाते, हम बच्चों की वो किताबें चूज़ करते हैं जो बच्चों के पर्सपेक्टिव से बनी हों। उसके बाद हमारे पास जो इम्पॉर्टेंट चीज़ आती है वो ये आती है कि ये जो तमाम चीज़ें हैं इनको हम रिलेट करें बच्चों की रियलिटी से, the child nature and the child reality. किन चीज़ों को हमने मैच करना है? नंबर वन, हमने उनकी Contextual, फॉर्मल, Didactic Attributes को करना है। कहानी क्या है, उसका प्लॉट क्या है, कैसे लिखी गई है, क्या वो बच्चा उसे पढ़ेगा, क्या उससे रिलेशनशिप बिल्डिंग करेगा, क्या उससे मज़ा आएगा, क्या उस किताब को अपना दोस्त बनाएगा। That is an important principle. Then the book should up to the literary criteria. वो क्राइटेरिया जो आप लिटरेचर का क्राइटेरिया चूज़ करते हैं कि लैंग्वेज क्या हो, ग्रामर कैसी हो, कैसे जुमले और अल्फाज हों, वो हों जो बच्चों के मुताबिक हों और उन्हें हेल्प करें, उनका इंटरेस्ट डेवलप करें और वो अपनी लैंग्वेज को एक्सप्लोर कर सकें, उसकी ब्यूटी को समझ सकें कि कैसे अल्फाज बोले जाते हैं, कैसे जुमले बोले जाते हैं, कैसे हमारी लैंग्वेज डेवलप हो रही है। अगली चीज़ इसके अंदर आती है आर्टिस्टिक सेंसिटिविटी। अब ये तमाम की तमाम चीज़ें हमें कहाँ देखनी है?
ये चीज़ें हमें देखनी है कि कोई भी किताब जब हम चूज़ करने लगते हैं उसके अंदर तीन चीज़ें हैं जो हम देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं किताब का डिज़ाइन क्या है, फिर देखते हैं किताब के Contextual एट्रीब्यूट क्या हैं, Didactic Attributes क्या हैं। उनके अंदर हम देखते हैं कि क्या ये तमाम चीज़ें मौजूद हैं। अगर तो मौजूद हैं तो किताब एक बेहतरीन किताब है उस बच्चे के लिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम ये देख लेते हैं कि डिज़ाइन एट्रीब्यूट एग्जैक्टली होते क्या हैं। किताब का पेपर, किताब का कवर, किताब की बाइंडिंग क्वालिटी, क्या वो टेप बाइंडेड है, क्या वो प्रॉपरली बाइंडेड है, क्या वो रिंग बाइंडेड है, ये तमाम चीज़ें उसकी डिज़ाइन का एट्रीब्यूट है जो आपको बज़ाहिर नज़र आ रही हैं। उसके लेटर्स, उनका फॉन्ट साइज़, उसका लेआउट, उनके अंदर मौजूद पिक्चर्स, ये तमाम का तमाम किताब का डिज़ाइन है। Contextual एट्रीब्यूट में वो तमाम कैरेक्टर्स हैं जो किताब में प्ले हो रहे हैं, जो बच्चा देख रहा है, जिनसे बातें कर रहा है, प्लॉट है, लैंग्वेज है, थीम्स हैं। और हमारे पास Didactic एट्रीब्यूट में है कि आप क्या चीज़ बच्चे को कन्वे करने जा रहे हैं, प्लॉट और थीम्स के अंदर आपकी लैंग्वेज कैसी है, उसमें मैसेज क्या है। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जो हम बच्चों को एक्चुअली जब किताबें देने लगते हैं उससे पहले देखते हैं कि क्या इसका डिज़ाइन उनकी एज के मुताबिक है, क्या उसका Contextual एट्रीब्यूट बच्चों की एज के मुताबिक है, क्या उसका Didactic एट्रीब्यूट बच्चों की चाइल्ड नेचर के मुताबिक है। अगर है तो वो एक बेहतरीन किताब है जो आप बच्चों के साथ ज़रूर रीड आउट कर सकते हैं। सो, इसको आगे फर्दर पढ़ने के लिए हम अगली स्लाइड्स में आपसे दोबारा मिलेंगे। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।